Hello and welcome my dear kids. Today is English turn. Okay, so all of you open your English reader book और lesson name Granny is reading. तो पहले ये फिगर देखिए, आपके बुक में भी इस तरह बना हुआ है, इसको अच्छे से देखिए क्योंकि ये जो ग्रेनी है मतलब नानी माँ, इन्हीं के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो अच्छे से फिगर देखिए और फिर आगे बढ़ते हैं। ये देखिए यहाँ पे कैसे बैठ के पढ़ाई कर रही हैं या नानी माँ, ये बच्चे कुछ खेल रहे हैं, ये कोई ट्री भी बना हुआ है, इधर कुछ बड़े वाले ट्री भी बने हुए हैं, फैन भी लगा हुआ है। तो आपको इसी के बारे में पढ़ाया जाएगा आगे। तो इसको अच्छे से आप पहले देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये देखो, Granny is reading a book. Granny means नानी माँ बुक पढ़ रही हैं। There are four books in the table. उनके टेबल पे देखिए कितने बुक्स रखे हुए हैं, one two three and four. Four books हैं इनके टेबल पर। तो वही लिखा हुआ है आपके इसमें कि there are four books on the table. Next देखो, there is one fan in the room. तो आप रूम को देखो, इसमें कितने फ़ैन लगे हुए हैं आपको लग रहा है। देखिए यहाँ पे वन फ़ैन है ना ये, तो ये एक फ़ैन लगा हुआ है। तो आगे बढ़ के देखो इसमें क्या पर लिखा हुआ है, there is one fan in the room. Okay, आगे बढ़ो, there are five fans in the house. और उनके हाउस में फाइव फैन हैं, है ना। नेक्स्ट आगे बढ़ो, Sonu and Mona are in the garden. Garden में कौन कौन है? सोनू, ये सोनू है और ये मोना है। तो ये दोनों कहाँ पे है? गार्डन में। तो यही लिखा हुआ है कि Sonu and Mona are in the garden. Next line आगे बढ़ो, there is an apple tree in the garden. Garden में कौन सा ट्री है? ये देखो यहाँ पे एप्पल का ट्री है ना, बहुत बड़ा सा ट्री है। ये देखो इतना बड़ा सा ट्री है, इसमें देखिए एप्पल लगे भी हैं। तो इस, यही लिखा हुआ है कि there are an apple tree in the garden. Next आगे लाइन में देखो, There are four Ashok trees in the garden. Garden में ये वाली जो ट्री है, अशोक ट्री है, ये one two three and four कितने हैं? फोर। तो there are four Ashok trees in the garden. Okay, तो इस तरह आपको भी फिंगर रख के जैसे मैम ने ऐसे पढ़ाया है, आपको रीडिंग करना है। और ये जो ब्लू कलर से दिए हुए हैं इनको शब्द, ठीक है, लेट इसको आप कठिन शब्द है आपके, तो इसको आप अपने बुक में, कॉपी में, ठीक है, अपने स्कूल का जो इसमें काम करते हो उस कॉपी में राइट कर लेना है। Okay, thank you and God bless you.